हेलो दोस्तों स्वागत आपका माय फार्माटिप्स यूटूब चैनल पर आज हम सुडियो में सेंसिक लियाओ बीडी ड्राय सिरप के बारे में पूरी जान कर लेने वाले यह सिरप कैसे काम करता है का इस्तमाल होता है इस सिरप के क्या बेनिफिट है क्या साइड इफेक्ट है इस सिरप से जुड़े सभी सावलों के जावप आपको इस उड़ों मिल जाएंगे तो वीडियो को लास्टिक दरूर देखिए मेकलोइड्स फार्मासोटिकल कंपनी का यह 30 ml का सिरप आपको मेडिकल स्टोर पर 50 रुपए में मिल जाएंगा दोस्तों बताएगे कि मत समय के साथ कम यह जाता हो सकते है यह सिरप करेदने के लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्किप्शन की ज़रूत होती है यह डॉक्टर के परची पर मिलने वाला सिरप है बात करते हैं इस सिरप में मौझूद कंटेंट के बारे में सेंसी क्लियाओ बेडी ड्राइ सिरप में एमॉक्सोसिलिन आईपी 200 mg क्लियाओनिक एसीड आईपी 28.5 mg यह कंटेंसमोष्ट है इसमें मौझूद एमॉक्सोसिलिन यह एक एंटिपाटिक ड्रग क्लास में आता है यह बैक्टेरिया के सेलवाल पर हमला करके बैक्टेरिया को किल करने का काम करता है यह ड्रग सेलवाल में तयार होने वाले एप्टिडोगलाइकेन को तयार होने से रोकता है जो बैक्टेरिया के लिए ज़रुरी होता है क्लियाओनिक एसीड यह बिटालेक्टेमस इन्हेबिटर ड्रग है क्लियाओनिक एसीड एंटिपाइटिक के पा समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर रूज़ करते हैं इसे कान का इंफेक्शन होने की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर रूज़ करते हैं इस सिरब का उपयो निमोनिया की समस्या टॉंसिल की समस्या दूर करने के लिए योज़ किया जाता है इस सिरब का इस्तमाल यू इन्फिक्शन होने की समस्या, जोडो में इन्फिक्शन होने की समस्या, साइनस, इनसे भी समस्याओं को दूर करने कले, डॉक्टर इस शिरप का इस्तमाल, एंटिबाइटिक के तोर पर करते हैं, बात करते हैं, इस शिरप के डोसेस के बारे में, आप अपनी समस्या, अपने का डौस बहित आपकी बच्ची का वजण कम हो तो इस शिरफ का डोस भी कम होगा इसलिए आप अपनी बच्ची का डोस अपने डॉक्टर से निच्चित कर ले इसे आपने मन से घर पर न दे दो से पास साल के उम्रे के बच्चों को धाई एम्मेल दो से तीन बार आप अपने डॉक्टर के सलाग्यानुसार यह सिरफ दे सकते साइड इफेक्ट इस सिरफ के इस्तमाल से उनवाले दूश्परणाम यह दे आपकी बच चाले आना बदन दर्थ सिरफ दर्थ यह कुछ साइड इफेक्ट हो सकते प्रिकोशन इस सिरफ के उच करते समय साउधनिया अगर आपके बच्चों को इस सिरफ के इस्तमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर उन्हें इस सिरफ में मौजूद कंटेंस आलर जे तो आ या और डोस होने के संबावना कम होती है अगर आपके बच्चे को लिवर या फिर किड्ने से जुड़िके आनने समस्या है तो उसकी सुषना भी आपनी डॉक्टर को अवस्चे दे इस सिरफ को पानी में मिलाने के साथ दिन के अंधर इस सिरफ का यूज़ न करे इस सिरफ क तो इस तवाल करने से पहले इस सिरफ को अच्छी तरह से शेक करे इसे अच्छी तरह से हिलाए और बाद में ही अपने बच्चे को दे दोस्तों अगर आपको इस वीड़ो से helpful information मिली हो तो वीडियो को लाइक करे और My Pharma Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करे इस चैनल पर आपको अमिश्य मेडिसें लिवस मिलत रहेंगे थैंक इए फो वाचिंग इस वीडियो